भारतीय जनता पार्टी की तरह Samajwadi party ने भी 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर अपनी सेना खड़ी करने की तैयारी कर दी है। अभियान चल रहे हैं, गांव-गांव जो पार्टी के नेता हैं वो भी पहुंच रहे हैं और उधर शंखनाद कर दिया है राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh yadav ने। मेरे साथ हैं पूर्व मंत्री और वर्तमान में मेरठ के किठौर से विधायक Samajwadi party के शाहिद मंजूर साहब। सर, कितना बड़ा ये अभियान है और पार्टी का दिशा निर्देश क्या है, कैसे नए लोगों से आप लोग जुड़ रहे हैं?
देखिए, पहले तो आपने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की तरह, भारतीय जनता पार्टी की तरह से क्या मतलब है?
सर, जो टाइमिंग है वो BJP की और आपकी एक ही जैसी है।
अच्छा, BJP सरकार में है, सत्ता में है, उसको अभियान चलाने की ज़रूरत क्या है? वो तो अपने जो पाँच साल छः साल में उन्होंने यहाँ किया है, दस साल में वहाँ किया, उन्हीं मुद्दों पर चुनाव लड़े भाजपा का।
सर, एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर भी होते हैं, कुछ जो विरोधी हैं उनको भी कंट्रोल करना और जनता को मैसेज देना भी होता है, कमियां भी रहती हैं।
अच्छा, नौ साल में मैसेज नहीं दे पाए? नौ साल में तो इतना काम हो जाना चाहिए था कि मैसेज की ज़रूरत ही नहीं, अपने काम पर बात करते, मैसेज की और इन सब बातों की ज़रूरत क्या थी? वो तो चुनाव लड़ना चाहिए था इस पे कि तुमने पिछले पाँच साल में क्या किया और इन चार साल में, इन पाँच साल के लिए आपकी क्या क्या किया और क्या आने वाले साल में आपकी योजना, उस पर चुनाव लड़ना चाहिए। आप उन पर चुनाव न लड़के आपको इनकम्बेंसी अब नज़र आने लगी, वो तो है ही, उसमें तो नज़र नहीं आनी बल्कि है। और इसलिए मैं ये बात कह रहा हूँ कि इस पंचवर्षीय योजना में जो अब चल रही है, दूसरा जो सेकंड टर्म है, इस टर्म में हिंदुस्तान में जिस सूबे में भी चुनाव हुए हैं असेंबली के, वहाँ उन्हीं सूबों में भारतीय जनता पार्टी हारी है। अब ये सत्ता बल और धन बल और ख़रीद फरोख्त के आधार पर कुछ सूबों में सरकार इन्होंने बनाई है। तो दिखाई दे रहा है कि जितने भी चुनाव जिन प्रदेश में हुए हैं, जिस प्रदेश में भी हुए, वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार हटी है और दूसरी सरकारें आई हैं। तो ये तो सबको दिखाई दे रहा है। ये इसी का जो अब दो हज़ार चौबीस है, तो जो जो इन पाँच सालों में स्टेट में हुआ वही दोहराया जाएगा। वहाँ भी BJP नहीं है तो यहाँ भी BJP नहीं है।
तो सर, वहाँ कांग्रेस जीतेगी क्या?
मैं कांग्रेस की बात नहीं कर रहा, मैं अपोजिशन की बात कर रहा हूँ। बिहार में कांग्रेस है क्या? महाराष्ट्र में कांग्रेस है क्या?
कर्नाटका और
आस, आसाम में कांग्रेस है क्या? आप दो, अगर कहीं कांग्रेस है तो कांग्रेस है, लेकिन मैंने जिन सूबों का नाम बतलाया वहाँ कांग्रेस तो नहीं है। डीएमके है जहाँ पर, तमिलनाडु में कांग्रेस है क्या? आंध्रा में, तमिलनाडु में, तेलंगाना में, यहाँ तो कांग्रेस नहीं है।
लेकिन सर गठबंधन में तो अब दिख रही है ना, बड़े बड़े पोस्टर लग रहे हैं गठबंधन के नेताओं के,
किसके गठबंधन के नेताओं के?
कांग्रेस और बाकी नेताओं के, उनमें Akhilesh yadav जी भी अभी केजरीवाल से मिले थे।
अच्छा, अपोजिशन के नेताओं को आपस में मिलना कोई अपराध है क्या? मिले थे तो मिले थे,
वही नेता गठबंधन की बात कर रहे हैं ना।
गठबंधन भी होगा, भारतीय जनता पार्टी को जिस तरीके से इन्होंने देश में संविधान का, आरक्षण का, देश में रोज़गार का, देश की संपत्ति और संपदा को बेचने का जो काम हुआ है, उस काम को आधार पर तो जहाँ जहाँ भी चुनाव होंगे तो उन सब नेताओं को मिल बैठ के काम करना पड़ेगा। वरना तो इन्होंने रेल है, जेल है, भेल है, आपका हवाई जहाज़ है, हद ये है कि ताजमहल है, राज लाल किला है, और जितना तटवर्ती एरिया है, जितना भी तटवर्ती एरिया है, उन सब में जो इन्होंने सबको बेच दिए, पोर्ट बेच दिए। नहीं, पोर्ट नहीं बेच दिए, जो तटवर्ती एरिया है वहाँ जाके आप मालूम करो, गुजरात से लगा के और पूरा जो साहिली इलाका है, जो समुद्र का किनारा, सारी इन्होंने अडानी को बेच दी। तो ये कोई जहाँ जहाँ भी ये जिन लोगों की नेताओं के बात में समझ में आ रही है कि देश की संपत्ति और संपदा जो है भारतीय जनता पार्टी और उसके नेता जो हैं वो बेच रहे हैं, तो वो सब इकट्ठे होंगे देश की संपत्ति संपदा और देश को बचाने के लिए, आरक्षण को बचाने के लिए सब लोग इकट्ठे होंगे।
सर 2024 में यूपी का क्या स्थिति रहने वाली है? क्योंकि जो करंट BJP दिखाई दे रही है सरकार में और उसके बाद इस चुनाव को लेकर जो तैयारियाँ हैं, उस तरह का करंट किसी पार्टी में दिखता नहीं।
बगैर करंट के ही अब जो ये सरकार मौजूदा बनी है UTTAR Pradesh की, हमारी वोटों में और उनकी वोटों में मात्र सवा तीन लाख, साढ़े तीन लाख वोटों का डिफरेंस है। अब आप ये बताइए कि साढ़े तीन लाख वोटों का डिफरेंस तब है जब डबल इंजन की सरकार थी। अब चुनाव होंगे तो एक इंजन तो चुनाव में लगेगा, तो ये साढ़े तीन लाख वोट ही हमसे कवर नहीं होने की। बहुत कितना मामूली डिफरेंस है।
ये तो सर विधानसभा का बता रहे हैं आप, नगर निगम में क्या हुआ, निकाय के चुनाव हुए?
नगर निगम के चुनाव को और देश के चुनाव को दोनों को बराबर नापोगे क्या?
नहीं सर, हम नाप नहीं रहे, आप वोट की बात कर रहे हैं।
मैं नगर निगम के चुनाव के मुद्दे अलग हैं, वार्ड की मेंबरशिप है, वार्ड में चुनाव है, हर लोग अपना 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 इन्फ्लुएंस रखते हैं। जहाँ कहीं किसी की दस वोट फालतू आ गई हैं, कहीं बारह सौ पे, कहीं पंद्रह सौ पे, कहीं नौ सौ पे ये सभासद बनते हैं। तो अब ये मैं तो नहीं समझता कि ये कोई ये कोई चुनाव में और उस चुनाव में कोई अंतर ही नहीं है, बहुत बड़ा अंतर है। कहाँ राष्ट्रीय मुद्दे हैं, कहाँ प्रदेश के मुद्दे हैं और कहाँ नाली खरंजों के मुद्दे, दोनों में ज़मीन आसमान का फर्क।
अभी Akhilesh yadav जी ने कहा कि 80 लाओ और BJP हटाओ, हो पाएगा कुछ?
हाँ, निश्चित रूप से होगा। जनता, UTTAR Pradesh की जनता और देश की जनता आने वाले चुनाव में उन सारे जुमलों का हिसाब किताब मांगेगी जो हिसाब, जो जुमले इन्होंने बोले हैं। उसमें चाहे वो पंद्रह लाख हो, चाहे डीजल हो, पेट्रोल हो, गैस हो, बेरोज़गारी हो, रोज़गार हो, और देश की काला धन आना हो, सब कुछ, कोई मुद्दा ऐसा नहीं है जिस मुद्दे को इस चुनाव में जनता इनसे नहीं जवाब लेगी। सब लोगों को जवाब लेगी और जब जनता जवाब लेने पे आती है तो फिर अस्सी में अस्सी आती है।
अभी सर आपकी पार्टी के जो जिलाध्यक्ष थे वो पार्टी छोड़ गए और BJP में शामिल हो गए, तमाम तरह के अब वो आरोप भी लगा रहे हैं,
अब आपका आपका चैनल जो है वो इसका स्तर बहुत ऊपर है। मैं समझता हूँ कि निष्पक्षता की बात करने के लिए आपका चैनल बात करता है और मैं देख रहा हूँ कि ठीक कवरेज कवर करते हो। अब इतना बड़ा चैनल जो है, कहाँ एक आप लोकल मुद्दे पे ही लग रहे हो, ये सब आई गई बात हो गई, कौन हट गया, कौन बन गया, कौन चला गया, कौन क्या, ये कोई मुद्दा नहीं है।
नाम भी नहीं लेंगे अब,
अब जो लोग साथ छोड़ के चले गए उनका क्या नाम लेना, और जिनका काम ही आना आवागमन का है तो, तो आने दो जाने दो, तो सब आवागमन लगा रहता है। हमारी आधी संस्कृति तो इसी बात को भी मानती है कि पुनर्जन्म होता है तो होता रहता है, पुनर्जन्म भी होगा, हो गया था फिर दोबारा हो जाएगा, उसमें कोई खास बात।
पुनर्जन्म हो गया उनका। नए विपिन चौधरी बनाए हैं जिलाध्यक्ष पार्टी ने, किस तरह की उम्मीदें उनसे हैं, उनका बैकग्राउंड, और जैसे ही वो जिलाध्यक्ष बने जो एप्लीकेशन है, जो एफआईआर की कॉपियां हैं, कुछ वीडियो हैं, वो भी सामने आने लगे।
कानून अपना काम करता है, राजनीति अपना काम करती है। अगर हमारे में कोई दोष है तो उसके लिए कानून है, सरकार है, कोई अपराधी है तो उसके लिए कानून है, न्यायालय है, वो अपनी जगह है और राजनीति अपनी जगह।
सर नहीं लगता कि पार्टी जो है विपक्ष को बोलने का मौका देती है, कम से कम छान तो लेना चाहिए।
हाँ, राजनीति बोलने का मौका नहीं देती, लेकिन राजनीति पोस्ट को हटाने का तो मौका देती है।
तो पुलिस की जांच है सर।
मैं अच्छा, भाजपा के लिए पुलिस की जांच पुलिस की जांच है और हमारे लिए पुलिस की जांच कोई मायने नहीं रखती। वो जांच है तो जांच है, और अपोजिशन के ऊपर अगर किसी का कोई मामला तो उसकी जांच कोई मायने नहीं रखती।
सर इतने सारे नेता अपोजिशन के, सर, सर इतने सारे नेता अपोजिशन के जो पुलिस ने जेल भेजे हैं, जो सालों जेल रह के आए हैं, गलत भेजे हैं,
हम हम अपराध हम अपराधी हम अपराधी नहीं, और जिनको नहीं भेजा भारतीय जनता पार्टी से ताल्लुक़ रखते उनकी क्या, उनको गलत भेज नहीं भेज रहे।
उनको नहीं मिले होंगे सबूत सर।
अच्छा, हमारे लिए सबूत मिल गए, उनके लिए नहीं मिल रहे।
आपकी आपकी जांच ठीक से की उन्होंने,
जहाँ कहीं पूरा देश आंदोलित हो जाए उससे बड़ी जांच और क्या होगी। जिस मुद्दे पे कई कई महीने आंदोलन हो जाए उससे बड़ी भी कोई जांच है क्या? कुछ तो बात है।
चार्जशीट तो लग गई सर, अब जेल भी जाएंगे निश्चित तौर पर।
अब वो चार्जशीट जैसी लगी है उसका भी सबको पता है। अब वो व्यक्ति का बात नहीं करते, मतलब है तो ये सब सरकार का इतना तो होता ही है कि अपने लोगों को पीछे को हटा देती है, दूसरों को आगे कर देती है, कोई बड़ी बात नहीं है।
पहलवानों को इंसाफ नहीं मिलेगा आप मान रहे हैं।
पहलवान तो यही कह रहे नहीं मिला, वो तो कह रहे हैं कि हम दोबारा से आंदोलन करेंगे, वो तो कह रहे हैं हमें तो इंसाफ नहीं मिला। अब ये समय बतलाएगा कि वो आंदोलन करते हैं या संतुष्ट होते हैं।
अच्छा, विपक्ष खड़ा होगा साथ में जब वो आंदोलन करेंगे, चार्जशीट तो लग गई है।
हर बात के, हर आंदोलन के मुद्दे अलग होते हैं। अगर उन छात्रों को, उन पहलवानों को या उन विक्टिम्स को अगर वो कॉल करेंगे कि सारा विपक्ष आए तो विपक्ष को मजबूर होना पड़ेगा और आएगा विपक्ष, अगर वो कॉल करेंगे तो।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो शाहिद मंजूर साहब कह रहे हैं कि जितने भी जुमले BJP ने कहे पिछले नौ सालों में, उनके नेताओं ने कहे, उन सबका जवाब देना होगा। साथ ही जो कानून व्यवस्था है, जो अपनों को बचाने की कवायद है, उसका भी जवाब जनता को देना होगा लोकसभा 2024 के चुनाव में। कैमरा सहयोगी सानू के साथ मैं नरेंद्र, Bharat Samachar, मेरठ।